sharad pawar सियासी पिच और क्रिकेट की पिच दोनों के खेल को बखूबी जानते हैं। sharad pawar के ससुर एक लेग स्पिनर थे, मगर उन्हें इतनी शोहरत नहीं मिली। हां, sharad pawar की सियासी गुगली का जरूर एक लंबा इतिहास रहा है। कहते हैं sharad pawar ने पहले सियासी गुगली 1978 में फेंक दी थी, जब तत्कालीन मुख्यमंत्री वसंत दादा पाटिल के खिलाफ बगावत करके सरकार गिरा दी थी। फिर बाद में खुद महाराष्ट्र के सबसे युवा मुख्यमंत्री बन गए थे। दूसरी गुगली sharad pawar ने कहा जाता है कि 1988 में फेंकी, जब शिवसेना को रोकने के लिए खुद को जरूरी बताकर शंकर राव चौहान की विदाई करा के खुद मुख्यमंत्री बने थे। तीसरी गुगली sharad pawar ने 1999 में डाली, जब सोनिया गांधी के विदेशी मूल का मुद्दा उठाकर वो कांग्रेस से अलग हुए, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी अपनी NCP का गठन किया। चौथी गुगली की कहानी 2019 की, जो हमने आपको अभी दिखाई, जब नवंबर में देवेंद्र फडणवीस के साथ ajit pawar को शपथ दिलाई और फिर 3 दिन में ajit pawar वापस आ गए। बाद में sharad pawar ने इसे बीजेपी की सत्ता की भूख उजागर करने वाली अपनी गुगली बताया था। 2019 में sharad pawar ने जो किया था, ये कहानी दो लोग ही खुलकर बता सकते हैं, एक पवार साहब खुद और दूसरे देवेंद्र फडणवीस। sharad pawar तो गुगली अपनी बता चुके हैं। देवेंद्र फडणवीस ने 5 दिन पहले 29 जून को एक इंटरव्यू न्यूज एजेंसी एएनआई को दिया।
NCP की ओर से कुछ लोगों ने हमसे बातचीत की। उन्होंने कहा कि ये जो तीन दलों की बातचीत चल रही है ना, हमको लगता नहीं ऐसी सरकारें चलेगी। सो हमको लगता है कि बीजेपी ने और हमने साथ में आना चाहिए, तो एक स्ट्रांग गवर्नमेंट, स्टेबल गवर्नमेंट हम महाराष्ट्र में दे पाएंगे।
NCP और बीजेपी,
हाँ जी, हाँ मैं, हाँ नहीं, वो आप पूरा सुन लीजिए तो आपके कई प्रश्न खत्म हो जाएंगे।
आप बता सकते हैं कौन था?
मैं इतना ही कहूंगा कि अभी NCP के मेजर लीडर्स में से कोई था। तो फिर मैंने मेरी पार्टी में भी बातचीत की। मैंने कहा कि देखिए, इन्होंने तो धोखा दे दिया है और हम लोगों को तो उनकी क्या बातचीत चल रही है समझ में आ गया था, ये तो अपने साथ नहीं आने वाले। तो अब हमको at least we should see that he doesn't succeed, मतलब कोई अपने को बैकस्टैप करके सक्सीड हो जाए तो इट्स नॉट गुड। तो मुझे परमिशन मिली, उसके बाद हमने मीटिंग की और मैं वापस कहता हूं, हमने मीटिंग sharad pawar जी के साथ की। sharad pawar जी ने इस बात को माना कि महाराष्ट्र में स्टेबल गवर्नमेंट देंगे, बीजेपी और NCP साथ में आएंगे। sharad pawar जी ने यह जिम्मेदारी मुझ पर और ajit pawar पर दी। हम लोगों ने कितने मिनिस्टर्स, कौन से पोर्टफोलियोज, कौन से डिस्ट्रिक्ट्स फॉर गार्डियन मिनिस्टर, ये सारी चीजें तय की। And one fine morning Pawar साहब पीछे हट गए और पवार साहब ने इनके साथ जाने का फैसला किया। उस समय ajit pawar ने कहा कि इतने आगे जाने के बाद मैं वापस नहीं आ सकता हूं, मैं ऐसा काम नहीं कर सकता हूं, क्योंकि आपने मुझे आगे किया, आपने मुझे जिम्मेदारी दी थी। सो वी कंटिन्यूड और हम लोगों ने शपथ ली।
अनफॉर्चुनेटली उस समय सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया, उस वर्डिक्ट का अगर हम लोग एनालिसिस करें तो जो ajit pawar के साथ लोग थे वो अगर हमारे साथ रहते तो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, और उसके चलते देर वाज नो अल्टरनेटिव, क्योंकि पार्टी तो नहीं आई थी, लोग आए थे उस समय, और सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट इस प्रकार का था, तो देर वाज अ पॉसिबिलिटी, तो इसलिए ajit pawar वापस चले गए। तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि जहां तक बैकस्टैबिंग का सवाल है तो बैकस्टैबिंग तो उद्धव ठाकरे ने किया है, लेकिन डबल प्ले का सवाल है तो वो पवार जी ने किया है।